आज इस वीडियो में मैं आपके साथ इतना बढ़िया से पराठे की recipe शेयर करने जा रही हूँ ना। आपने आलू, प्याज, पनीर ये सब के पराठे तो हम खाते ही रहते हैं, पर आज मैंने सोचा बनाते हैं बढ़िया सा बेसन का पराठा। और ये इतना टेस्टी लगता है ना, चाहे आप इसे कोई सब्ज़ी के साथ खाएँ, चोखा के साथ खाएँ, अचार या फिर दही के साथ। ये जो बेसन का पराठा है काफ़ी आसान तरीके से बन जाएगा और ये इतना टेस्टी लगता है ना। सुबह के नाश्ते में अगर पोहा, उपमा, इडली, वड़ा, डोसा ये सब खाकर अगर बोर हो गए हैं, आलू के पराठे खाकर भी अगर बोर हो गए तो आप ये बना सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। तो बेसन के पराठे बनाने के लिए सबसे पहले आप देख लीजिए, मैंने यहाँ पर ले लिया एक कप बेसन, देख सकते हैं। बेसन लेने के बाद इसके अंदर अब हम ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल दें, दो से तीन बारीक कटी हरी मिर्ची जितना आपको तीखा पसंद है, और इसी के साथ थोड़े से धनिया के पत्ते डालेंगे, दो से तीन लहसुन की कलियों को बारीक काट कर डाल देंगे, एक चम्मच कसूरी मेथी को हम मसल कर डाल देंगे और इसी के साथ स्वाद के अनुसार नमक, आधी चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच अचार, कच्ची कैरी का खट्टा अचार है ये, और एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल, आधा नींबू का रस। काफ़ी चटपटी हम फिलिंग बनाएँगे ताकि पराठा बहुत ही टेस्टी लगे। इन सभी को आपको देखिए अच्छे से मिक्स करते रह जाना है। देख सकते हैं अगर ज़रूरत पड़े तो आप सरसों का तेल ही ऐड कीजिएगा। अच्छे से देखिए मिक्स नहीं हो रहा हो तो मैंने ऐड नहीं किया। ये बढ़िया से फिलिंग तैयार और इतनी ये चटपटी लगती है ना। चलिए अब ये बेसन के पराठे के लिए हम आटा गूंद लेंगे। उसके लिए मैंने दो कप गेहूँ का आटा लिया है। इसके अंदर मैंने डाल दिया है स्वाद के अनुसार नमक और आधी छोटी चम्मच अजवाइन को हम मसल कर डाल देंगे। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच जितना तेल और इसे हमें फिर से मिक्स कर लेना है। और इस तरह से मिक्स करने के बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे थोड़ा थोड़ा कर कर पानी और आटा गूंदेंगे। तो ये जो बेसन के पराठे हैं ना, इसके लिए जो आटा है ना वो ना ही ज़्यादा सख्त यानी कि ना ही ज़्यादा कड़क आपको गूंदना है और ना ही ज़्यादा नरम। अगर सख्त आटा गूंदेंगे तो जो हमने फिलिंग बनाई है उसे डालकर आप पराठा बेलेंगे तो प्रॉब्लम आ सकती है, अच्छे से वो आप पराठा बेल नहीं पाएंगे। और अगर ज़्यादा नरम होगा तो पराठा अच्छे से बनेगा नहीं। इसलिए ना ही ज़्यादा सख्त आटा होना चाहिए ना ही ज़्यादा नरम, मीडियम सॉफ्ट आपको आटा गूंद कर इस तरह से इसके ऊपर फिर से थोड़ा सा तेल लगाकर आपको आटे को अच्छे से मसल लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आटे को मसल लिया और इसके अंदर आप अजवाइन ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे काफ़ी बढ़िया स्वाद आता है। इसे ढककर हम पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे। रेस्ट ज़रूर दीजिए, इससे आपके पराठे और भी अच्छे बनेंगे।
और बस 10 से 15 मिनट या 5 से 10 मिनट के बाद हम गैस को ऑन करके तवे को गर्म करने रख देंगे पराठे सेकने के लिए। और ढक्कन को हटाकर आटे को हम अच्छे से मसल लेंगे। अब इसमें से देखिए थोड़ा सा आटा लेना है, दोनों हाथ के बीच में इस तरह से मसल लेना है। मसलने के बाद थोड़ी सी बड़ी आपको लोई लेनी है, देखिए पराठा थोड़ा सा मोटा ही अच्छा लगता है। इसे चकले पर रखकर दोनों तरफ आपको सूखा गेहूँ का आटा छिड़कना है और इसे इस तरह से बेलना है। अब देखिए पराठे को आप हमेशा गोल बेलते हैं, पर ये कुछ अलग तरीके से है, भरपूर एकदम बढ़िया मसालादार ये बनाएंगे बेसन का पराठा। उसके लिए देखिए आपको इसे लंबा बेलना है। लंबा बेलने के बाद अपनी उंगलियां और अपने अंगूठे की मदद से इस तरह से देखिए इस तरह से दबा लेना है। इसके हम तीन पार्ट इस तरह से कर लेंगे। अब कई बार क्या होता है ना, काफ़ी बार हम सोचते हैं कि पराठे में जो स्टफिंग यानी कि जो फिलिंग होती है ना वो कम कम लगती है, तो एकदम भरपूर आपको मसालेदार खाना है तो इस तरह से ट्रिक ज़रूर फॉलो कीजिए। अब इन तीनों पार्ट पर हम थोड़ा थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। अब ये जो स्टफिंग हमने, स्टफिंग कह लीजिए, फिलिंग कह लीजिए, ये बनाई थी ना, ये आपको तीनों पार्ट पर थोड़ी थोड़ी डाल देनी है। अब इससे क्या होगा कि हर तरफ ये फिलिंग चली जाएगी और अच्छी फिलिंग मिलेगी तो बढ़िया से आपको खाने में मज़ा आ जाएगा बेसन का पराठा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीनों पार्ट पर मैंने थोड़ा थोड़ा सा डाल दिया है। अब इसके ऊपर हम सूखा गेहूं का आटा छिड़क लेंगे, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा। अब ये ऊपर से हम देखिए एक दूसरे के ऊपर रख देंगे। देख सकते हैं इस तरह से रखने के बाद ये जो बचा हुआ पार्ट है इसको भी हम इसके ऊपर रख देंगे। इस तरह से रखने के बाद अच्छे से दबा लेना है और देखिए हथेली की मदद से इसे ऊपर की तरफ से प्रेस कर लेना है। प्रेस करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा है ना हम इसे इस तरह से ही कर रहे हैं अच्छे से प्रेस। उसके बाद फिर से दोनों तरफ से सूखा गेहूं का आटा छिड़क लेना और इसे बेलना है। तो इस, इस तरह से पराठा बनाना ना तो आपको है ना थोड़ी सी बड़ी लोई लेनी है और अब पराठे को बेलना है। देखिए ज़्यादा पतला पापड़ की तरह नहीं कीजिएगा, थोड़ा सा मोटा अच्छा लगता है पराठा। और आप देख सकते हैं इसके अंदर जो हमने स्टफिंग यानी कि फिलिंग डाली है वो हर तरफ चली गई है और एकदम अच्छे गर्म तवे पर इस तरह से पराठे को डाल दीजिए और आपको लगे कि नीचे से सिक गया है तो इसे पलट लेना है। देख सकते हैं ये बढ़िया से सिकना शुरू हो गया और ये इतना बढ़िया लगता है ना, हल्का हल्का जैसे आपको लगे ये सिकना शुरू हो गया है तो इसके ऊपर आप मेरी तरह तेल भी लगा सकते हैं या फिर घी या फिर मक्खन, क्योंकि पराठा कोई भी हो इसके ऊपर आप चाहे घी लगाए, तेल लगाए, मक्खन लगाए, वो सभी चीज़ें बहुत ही अच्छी लगती हैं। यहाँ पर देखिए ये पराठा आप देख सकते हैं ये बड़ा भी है और थोड़ा सा मोटा भी है, तो आपको इसे अच्छे से सेकना और पराठे की साइज़ आपके ऊपर है, आप इसे छोटा भी बना सकते हैं, पर ये पराठे जितने हो ना बड़े और थोड़े से मोटे ही अच्छे लगते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं पराठे को अच्छे से सेक रही हूँ, कहीं से ये कच्चा नहीं होना चाहिए, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। देखिए बस इस तरह से पलटते जाए और इसे अच्छे से सेक लीजिए, इसके किनारों से भी अच्छे से प्रेस कर लीजिए क्योंकि ये अगर कच्चा होगा ना तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। देख सकते हैं मैं दोनों तरफ से इसे पलटती जा रही हूँ और इसे अच्छे से सेकती जा रही हूँ और देखिए कितना बढ़िया से ये फूला भी है। तो बस अब इसे हम निकाल लेंगे चकले पर और इसे थोड़ा सा इस तरह से कर लेंगे अपने दोनों हाथों की मदद से और देखिए कितना ये बढ़िया लग रहा है।
देख सकते हैं कितना ये टेस्टी लग रहा है। तैयार है ये बढ़िया सा बेसन का पराठा। इसे दही या फिर अचार के साथ खाएं, ये बहुत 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 ही टेस्टी लगता है। आप हर बार आलू पनीर प्याज के पराठे तो खाते ही रहते हैं, कभी ये भी ट्राई कीजिए। बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगा। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कैसी लगी recipe. अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.